बेटी के, के अधिकार को लेकर जो है सरकार के द्वारा एक और अभी फैसला जो है लिया जा रहा है। यानी पहले तो फैसला लिया ही गया था कि बेटी को क्या बना दिया गया, परिवार का परिवार का उत्तराधिकारी बना दिया गया। मतलब घर में जैसा बेटा अब बराबर हो गई बेटी, है ना। और किस मामले में वो होगा, पिता की, जो पिता की संपत्ति है उसके मामले में। पिता की संपत्ति, पिता तो है दोनों, बेटा के लिए भी पिता है, बेटी के लिए भी पिता है, है ना। तो उस केस में अब बेटा का जितना कानूनी अधिकार है, कानूनी अधिकार की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अब एक तरह से जो सामाजिक अधिकार है, जो परंपरा है, जो रीति रिवाज है, वो आपका क्या है, उसका कोई लेना देना नहीं है। बेटी नहीं संपत्ति लेती है, बेटी अपने ससुराल चली जाती है, उनको अपने भाई के संपत्ति से कोई लेना देना नहीं होता, तो वो अलग एक तरह से बातें हैं। लेकिन जो कानूनी बातें हैं, कानूनी अगर स्तर अगर स्तर पे देखा जाए तो पिता की संपत्ति में जो है बेटी को बराबर यहाँ पर जो है हक दे दिया गया और एक और अधिकार दे दिया गया, एक और नया अधिकार दे दिया गया। इस बात को आप समझें। और वो जो नया अधिकार है वो इस प्रकार का अधिकार है, अब जो मिल रहा है वो मुस्लिम बेटी को मिल रहा है, ठीक है। मुस्लिम जो है धर्म है, उनकी अगर जो बेटी है वहां पर जो कि, इसलिए कि ये हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में संशोधन किया गया था, ठीक है। अब ये यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर लागू, लागू होता है, समान नागरिक संहिता, तो उसमें अब वो होगा कि जो कानून है देश का वो सभी के लिए बराबर होगा। तो यानी जो है पहले क्या था, हिंदू बेटी के लिए हिंदू का जो लॉ है, तो और भी कुछ धर्म है जो, जो एक तरह से हिंदू के लॉ को Follow करते हैं, लेकिन मुस्लिम धर्म में ऐसा नहीं था। तो अब यानी मुस्लिम की भी बेटी है तो उसके लिए भी ये बेटा हो या बेटी हो, दोनों का अधिकार की जब बात होगा बात होगा तो दोनों का समान अधिकार होगा। यानी ये जो है आपको जस्ट एक तरह से कुछ समय बाद जो है देखने को मिलेगा, अगर समान नागरिक संहिता कानून जो है अगर वो लागू होता है तो। सवाल है, जमीन विवाद में पापा ने अपनी बेटी के लिए जमीन दे रखे हैं, तो अकेले अपनी बेटी को ही नहीं दे रखे हैं, पापा औरों भाई बहन हैं तो छोटे बड़े उसको भी हक है जमीन लेने का, पर मेरी बड़ी बहन अकेले अपने जो है बेटा के लिए सब जमीन जो है कब्जा करने खोज रहे हैं, ठीक है। हम लोग जो जितना भाई हैं बस दीदी को ही जानते हैं, दीदी का बेटा सबको नहीं जानते, दीदी के बेटा सब हम लोग का देखें कानूनी तौर पे जो है जो भी पिता किए हैं कानूनी तौर पे वो बेटी एक हिस्सेदार है, आपका जितना कानूनी तौर पर अधिकार होगा उनका भी अधिकार उतना ही होगा, ठीक है। यानी अधिकार की जब बात की जाएगी तो बेटा आप की जाएगी तो बेटा आप जो है जितना आपका अधिकार होगा उतना उनका भी अधिकार होगा। अब वो अपने जो उत्तराधिकारी हैं, उनके जो बेटे हैं, आपकी जो एक तरह से बहन है और उनके जो बेटे हैं, उसके लिए अलग हिस्सा नहीं ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसलिए कि जो उनका शेयर है उनके शेयर में से उनका हिस्सा होगा, ना कि अलग से उनका शेयर होगा, हक होगा। अगला सवाल है सर, मेरे फैमिली में दादाजी के समय पर जमीन लिया गया बड़े पापा के नाम से, ठीक है। सीधी सी बात देखें, अक्सर क्या होता है कि पूर्वज के द्वारा जो जमीन लिया जाता है, ठीक है, तो बड़ा बेटा था, एक तरह से बड़ा एक तरह से बेटा है, उसके नाम से जमीन खरीद लिया गया। देखें, ये पिता थे, बेटा होता है उस समय खुशी होती है, या तो पत्नी के नाम खरीद लेता है, नहीं तो बड़ा बेटा के नाम जमीन जो है वो खरीद लेता है, खरीद लेता है, ठीक है। अब है कि दादाजी के समय पर जमीन लिया गया तो बड़े पापा के नाम से ले लिया। दादाजी के समय दादाजी ने सभी भाइयों के लिए, है ना, एक तरह से लिखवाया, वारिस जो भी है। जमाबंदी पंजी में मामला 1980 का है। 1915 में बड़े पापा अपना हिस्सा बेच दिए, है ना, और जो शेष जमीन अपने लड़कों के नाम जो है ट्रांसफर कर दिए, है ना, गिफ्ट के रूप में। आज 2023 में उनके लड़के हम लोगों को वहां से बेदखल करना जो है वो चाहते हैं, हम क्या करें। देखें, सबसे बड़ा सवाल है कि जिस समय जो है जो उनका बड़ा बेटा था, यानी दादा के नाम से जो दादा ने जमीन खरीदी, उस समय उनका उम्र क्या होगा, और अब आपको कोर्ट जाना चाहिए, है ना। इस तरह का कोई धोखा करता है, बेच देता है, तो उस व्यक्ति के लिए विकल्प है कि वो कोर्ट चला जाए और ज़्यादा सही है। अगर ये मामला मान लेते हैं कि आज, आज आपको क्या कर दिया, बेघर कर दिया, तो कहीं ना कहीं जो बड़ा एक तरह से एक तरह से बेटा होता है ना, बड़ा बेटा अगर ज्वाइंट एक तरह से रह के अपने पैसे से, अपनी कमाई से भी अगर property खरीदता है तो उसका भी हिसाब देना पड़ जाता है छोटे को। इसलिए कि जो है ना, एक तरह से जो बड़ा बेटा, मान लेते हैं कि अगर वो पैतृक संपत्ति की देखभाल कर रहा है तो बड़े भाई का जो property है उस पर एक अधिकार है छोटे भाई का। अगर देखें ज्वाइंट property की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, अगर ज्वाइंट है तो उस केस में है, ज्वाइंट से आपने आ, की का, से आपने property बना ली तो बहुत तरह की चीजें हैं। तो यहाँ पर तो अगर दादा के द्वारा खरीदा गया है, दादा ने खरीदा था और आपको बेघर कर दिया गया, तो आप विकल्प बचता है कि आप जो है कोर्ट चले जाएं और आपके पास जो भी आ, कुछ प्रूफ है वो प्रूफ भी आप पेश करने का प्रयास करें। अगला सवाल है कि सर मेरे पास दो सौ, दो हज़ार चौदह का, ठीक है, 2014 का जमीन खरीदा था, रजिस्ट्री हुआ है, लेकिन किसी ने ऑब्जेक्शन लगा दिया और दाखिल खारिज नहीं हो रहा। देखिए ऑब्जेक्शन पता करें कौन लगा दे, किसी कोई कौन लगा देगा। अगर ऑब्जेक्शन एक तरह से लग गया है, है ना, लग गया है और तो दाखिल खारिज नहीं हो रहा तो हो सकता है उसको रिजेक्ट कर दे। रिजेक्ट करेगा तो आप वहां पर जो है अनुमंडल में, है ना, अनुमंडल में उस बात की अपील करेंगे कि आपका जो दाखिल खारिज है वो रिजेक्ट कर दिया, किस आधार पे कर दिया, क्यों कर दिया गया, तमाम चीजें को देखेंगे। अगला सवाल है सर, मेरा जमीन जो दूसरों के नाम पर सर्वे हो गया, मेरे चाचा जी के नाम पर 1960 में, और हमारे कब्जे में है और पेपर उन्हीं के पास है और वो पेपर नहीं दे रहे हैं, जमीन पर जो है अपना हक जताते हैं। ये जमीन मेरे दादा जो है चार भाई के नाम जो है है ना, रजिस्ट्री है और मेरे पास रजिस्ट्री का पेपर नहीं है, रजिस्ट्री ऑफिस में इतना पुराना पेपर नहीं है, क्या करें? सीधी सी बात है। देखें, सबसे बड़ी बात है कि रजिस्ट्री ऑफिस में अगर इतना पुराना पेपर मौजूद, इतना पुराना पेपर मौजूद नहीं है, ठीक है, तो आखिर जो दस्तावेज है जो जिसके नाम पुराना, जिससे जमीन खरीदा गया है ना, पुराना खतियान है, है ना, तो वो जो बेचा है और वो भी इस बात, उसके परिवार के लोग भी इस बात को सपोर्ट करें आपको कि उनके द्वारा जो है जमीन को बेचा गया है। देखें, जमीन अभी वर्तमान में आपके कब्जे में है, है ना, क्या करें बिहार से। देखें, ऐसे मामले बिहार में बहुत सारे हुए हैं, बहुत सारे फर्जीवाड़े जो है वो किए गए हैं, बहुत सारे सवाल आते हैं बिहार से। आ, तो पुराना खतियान जो है आप पहले जाकर जो है आ, आ, भी पता कर लें, और पुराना खतियान से अगर मान लेते हैं कि आ, आपकी जो रजिस्ट्री है अगर उसका नकल नहीं निकल पा रहा है, तो रजिस्ट्री जिस समय किया गया था ना, उस टाइम पीरियड में मान लेते हैं उसका म्यूटेशन कराया गया होगा, है ना, म्यूटेशन कराया गया होगा उसका जो है, तो वो पुराना रसीद भी एक बार प्रयास करें कि पुराना रजिस्टर से भी इंफॉर्मेशन आपको निकले। देखें, सीधी सी बात है कि अगर सर्वे एक भाई के नाम पर हो गया है, ठीक है, और दूसरा भाई के नाम पर नहीं हुआ है, तो वो जमीन में आपका कानूनी अधिकार होगा, लेकिन आपको इसके लिए, इस सभी के लिए, हाँ, रजिस्ट्री का अगर नकल मिल जाता तो आप डायरेक्ट सिविल कोर्ट से जाकर अपना जो है दावा पेश कर सकते थे और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होती, आपकी जीत भी होनी तय थी। लेकिन यहाँ पर भी आपको प्रयास करना, देखें जब भी आप किसी किसी के खिलाफ अगर आप कोर्ट जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप भी अपना कुछ ना कुछ सबूत तो पेश करने का प्रयास करेंगे कि मेरे पास ये है, इस तरीके से सारा मामला था और इस आधार पर जो है ये सर्वे हुआ, जो भी है आप एक प्रूफ के तौर पे दे सकें, वैसा दस्तावेज जो है आपके पास एक होने चाहिए। अगला सवाल है सर, हम एक जमीन पर जो है खेती कर रहे हैं पिछले पैंतीस साल से से ज्यादा सालों से, और उसका कोई मालिक नहीं है और ना ही वो कभी आया है ज़मीन को देखने, इसलिए हमें जो है यहाँ पर टू टू नाइन बी का केस डाल दिया है कोर्ट में। पर अब आ, कुछ जो है तेज लोग जो है तहसील के उस जमीन में फर्जी लोन दिखाकर उसकी जो है यहाँ पर कुर्की करा रहे थे, पर हमने बैंक में जाके पता किया तो उस पर कोई लोन नहीं है, ठीक है। और फिर हमने वो कुर्की रुकाई है और ये सारा काम जो है अमीन और तहसीलदार कर रहा था, बट अब सब चुप हो गया है। क्या आप हमको गाइड कर सकते हैं कि आगे ऐसा कुछ ना हो उसके लिए हम क्या करें? देखें, सबसे पहला आपको क्या करना है, आप लंबे समय से जो है एक तरह से लंबे समय से समय से आप जो है जमीन पर जमीन पर जो है कब्जे में हैं, कब्जे हैं, कब्जे में हैं, आप उस पर किसी प्रकार का कंस्ट्रक्शन भी करा लें, ठीक है, सीधी सी बात समझ लें। अब है कि अभी तो आपने स्पष्ट नहीं किया कि आप उस पर रह रहे हैं, लेकिन फिर भी किसी प्रकार का छोटा सा भी एक भी कॉर्नर में भी कंस्ट्रक्शन करा लें। कंस्ट्रक्शन का जो मामला होता है वो कुछ और होता है, उसको हम डिटेल से बताएंगे कभी। लेकिन आपको क्या करना है, मतलब एक छोटा सा मान लेते हैं एक छोटा सा घर ही बना देना, एक रूम ही बना देना है। अब ये सारा करने के बाद बाद जो है आपको क्या करना है, जिला कलेक्टर के पास आवेदन करना है, ठीक है, जिला कलेक्टर के पास, है ना, कि आपको ये जमीन जो है लंबे समय से खेती कर रहे हैं और आप उसमें कंस्ट्रक्शन करा करके जो अपना फसल का देखभाल भी कर रहे हैं, लंबे समय से उपयोग कर रहे हैं, संपत्ति का कोई मालिक नहीं है, इसका बंदोबस्त मेरे नाम से जो है वो जारी कर दिया जाए। अब डिपेंड करता है कि अगर वो आप ज़मीन सारा कंडीशन देखने के बाद हो सकता है हो सकता है जिला अधिकारी जिला कलेक्टर का अगर आदेश होता है तो आपको ज़मीन बंदोबस्त कर दिया जाएगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो वीडियो लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा।